हलो फ्रेंड्स मैंने में सोरभ एंड यह वाचिंग दिया इंड मैं तो दोस्तों यह वीडियो रितिक रोशन की पॉट्रेट ड्रोइंग टुटोरियल के बारे में बहुत चैसे इंस्टाग्राम पे मेरे दोस्तों ने क्योशन किया था इससे रिलेटेड के नहीं इस रितिक कि जो पॉट्रेट आपने जो बनाई है उसके ओपर एक टुटोरियल बनाऊ तो यह क्या मैं फूल टुटोरियल बना रहो हूँ और यह क्या मैं पार्ट्स में बनाऊँगा ताकि यह वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी न लगे बोरिंग न लगे और दोस्तों जो भी मैं चारकुल पैंसिल यूज कर रहा हूँ और उसको समझते फिर आप अपने तरीके से ड्रोइंग बना सकते हो अब मैं यहां पर इंडेंटिंग इस्टैलिस टूल का यूज कर रहा हूँ वाइफ हैर्स के लिए आप टॉम्बो मोनो जिरू एरेजर का भी यूज़ कर सकते हो वाइट एर्स के लिए बस आपको स्ट्रोक्स में काम करना है देखो मैं स्ट्रोक्स लगा रहा हूं इसके इंडेंटिंग स्टैलिस है अब फोर भी चार्कॉल पेंसिल से यह देखो आप जहां पर मैंने इंडेंटिंग स्टैलिस टूल यूज़ की है वहाँ पर अपने आप अपने आप उटोमेटिकली भाइट हैर सारे आप देख सकते ह हो अब मैं किया थोड़ा फास्ट कर रहरा हूं थोड़ा सा यहां पर क्या फोर भी चार्कॉल पेंसिल की क्योंकि यहां पर ब्लैक है ना इसलिए आप बस टेक्निक को समझो और फिर अपने तरीके से बनाओ चारकुल पेंचिल अपने हिसाब से आपको इसी भी यूज़ कर सकते हो अब मैं ब्रस से ब्लैंड कर रहा हूँ इसको हेर्स को ताकि क्या ये ऐसे ऐसे न लगे कि कि ये ब्लैक हेर्स से अलग लग रहे हैं अब मैं इसके इसके कॉर्णर्स को मर्ज कर रहा हूँ हेर्स के साथ में आपको बस समझते हुए दीरे दीरे बनाना है क्योंकि रियलिस्टिक ड्रोइंग में पेशिंस बहुत जरूरी होते है ये देखो अब मैं टॉम्बो मोनो जिरो एरेजर से वाइट हेर्स बना रहा हूँ जैसा कि मैंने आपको बता है था कि आप टॉम्बो मोनो जिरो एरेजर भी यूज कर सकते हो ये देखो मैं वाइट हेर से स्ट्रोक्स में यूज कर रहा हूँ अब मैं यहाँ पर वाइट चार्कूल पेंसिल का यूज कर रहा हूँ वाइट चार्कूल पेंसिल का है इसको मर्ज करने में बहुत ज्यादे इंपोर्टेंट होती है इसलिए मैं यूज करता हूँ ये हैं स्टेडलर की black pencil आप चाओ तो चारकुल pencil से मिरज़ कर सकते हो मेरे को लगा है स्टेडलर pencil को स्टेडलर pencil भी थोड़ी रफ चलती है तो ये मेरे को काफी effective लगी आप मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ यह देखो आप जैसा कि मैंने पहले प्रोसेस में बताया था वैसे ही आपको बस करना है आपे कोई हार्ड सीज नहीं है यह देखो अब आप हेर्स देख सकते हो कि कैसे दिख रहे हाई लाइट में अब बस आपको समझते बनाना है आप दोस्तों यह पर ग्रेफ़ाइट पैंसिल से भी हैर बना सकते हो ऐसी कोई बात नहीं है मैंने जारकुल पैंसिल इसलिए उसकी यह क्योंकि थोड़ी डार सलती ग्रेफ़ाइट पैंसिल भी सलती है डार लेकिन यह थोड़ी बेश से ब्लैंड कर रहा ही पहले किन और सबिको अब र Verb przy 명 थे और द करते हो घ्रोंकि यह देखी हो जिए कंब आप Stupid स्क्रापन करते हो मां बेसी क्रेंश करना कर माइक्रो हाइलाइट्स क्रिएट कर रहा हूँ मैंने पहले आली वीडियो में बताया वाइए एक वीडियो मैंने बनाई वी इसके उपर यह देखो आप समझते वे बस देखते जाओ वीडियो को और एपलाई करना अपनी ड्रोइंग में आगे बनाओगे कभी यह देखो मैं माइक्रो हाइलाइट्स क्रिएट कर रहा हूं इसी रेजर से काफी एफेक्टिवी रेजर है मैंने फर्स टाइम यूज किया था ड्रोइ अब मैं इसको केम्लिन केम्लीं सारकॉल पेंसिल से यहाँ पर जो इसके आरॉ interact क्रेइट किए उसके चारो और मैं यह इसे पैंसिल यूज कर रहा हूं अब कोई जरूरी नहीं यह केम्लीं यूज करो आप कोई दूसरी चारगोल पेंसिल भी यूज़ कर सकते हूं. यह मैं के थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूं क्योंकि सेम प्रोसेस है. यह देखो, आप मैं यह रिजर का यूज़ कर रहा हूं. बस आपको करना क्या है, बेस लेयर-तायार करनी है, फिर बाद में electric razor से highlight create करनी है और फिर बाद में इसको blend करना है blending stem से फिर वापिस ऐसे इस process को repeat करते जो तो जब तक repeat करते जो जब तक आपकी जो drawing है वो आपकी reference photos दे सीना दिखने लग जाए अब देखो मैं round brush का use कर रहूँ base layer create करने के लिए आपको स्कीन में जो भी डार्क पार्ट दिखता है उस पे आप डाइरेक कोई कोई मतलब डार्क ग्रेट के पैंसिल यूज मत करो सबसे पहले आप बेस लेयर क्रेट करो ताकि आपको एक अंदाज़ा हो जाए क्योंकि बेस लेयर जितनी अच्छी होगी आपकी उतनी ड्रोइ क्रेंग नहीं देखना है कि इसमें कितना टाइम आप बस पिशेंट से बनाओ यह देखो मैं यहां पे क्या हलका ग्रिफ चारकल पॉडर यूज़् कर रहा हूं चारकल पाउडर में जनरल की चार्कॉL Pencil से बनातू हूं, Sand Paper पर यूज़ करके यह देखो, पहले मैं Skin के लिए Depth के लिए यह कर रहा हूं, अब मैं White Circle Pencil का यूज़ कर रहा हूं, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि मैं White Highlights कैसे Create करता हूं, तो आप देख सकते हो, मैं White Skin के लिए ये वाइट चार्कूल पैंसिल यूज़ कर रहा हूँ अब इसको टीशू पेपर से मैं ब्लेंड कर रहा हूँ आप चाहो तो पहले एक वीडियो देख सकते हो मैंने बताया भी था उसमें कि मैं कैसे वाइट स्किन क्रियेट करता हूँ वाइट लेयर अब फिर जैसा मैंने पहले भी किया था अब मैं इलेक्ट्रिकी रेजर का यूज़ कर रहा हूँ आपको बस आप इलेक्ट्रिकी रेजर को थोड़ा सा ऐसे स्ट्रोक्स में भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि कई-कई आयलेट से ऐसी होती है जो राउंडनेस में नहीं होती है जो थोड़ी ऐसे होती है यह देखो मैं इसको थोड़ा सा लंबाई में यूज़ कर रहा हूँ एलेक्ट्रिक रेजर को अब मैं थोड़ा सा फास्ट कर दो इस पार्ट को क्योंकि मैं आपको पहले बता चुक हूँ इसके बारे में बस आपको समस्त बनाना है पूरी ड्रोइंग को यह देखो मैं स्टेडलर की ब्लेक पैंसिल यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे थोड़ा डार्क पार्ट है नहीं इस लिए आप ग्रेफाइट पैंसिल भी यूज़ कर सकते हो कोई जरूरी नहीं यहीं यूज़ करो आप ड्रेफाइट पैंसिल से भी बहुत अच्छी स्क्रीन इसके ड्रोग की जा सकती है यह देखिए जहां जहां पर डार्क पार्ट है मैंडí स्पैंसिल का यूज़ कर रहू हूं फिर अब देखा इसको ब्लेंडánd कर रहो मैं ब्लेंडिंग स्टम से ब्लेंड कर रहा हूं दोस्तों एक बात जान लगने स्कीन बनाते टाइम आपको जो आपका ब्लेंडिंग स्टम है उसको सेंड पेपर पर बीच-पीच में साफ करना जरूरी है वरना क्या है वो ऐसे स्पोर्ट से रहने लग जाएंगे उसके उपर एक मैं बस बेस लेयर के लिए कर रहा हूं यह आपको तब तक रिपीट करनी है इस प्रोसेस को तब तक बनाना है जब तक आपकी जो ड्रोइंग है वो रेफरेंस फोटो से ना मेच होने लग जाए एकदम डिटेलिंग जहां हाईलाइट वहां आप प्रोपर ली देखो ज यह मैं हलका असा फास दिखा रहा हूं क्योंकि मैं आपको बता चुक हूं इसके बारे में क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबियत हो कि पूरा दिखाना वो पोसिबल नहीं हो पता इसलिए मैं बीस बीस में भी दिखा रहा हूं अब आप ग्रेफाइट पैंसिल ये देखो आराम आराम से जैसा आप बेफरेंस फोटो है वैसा कर वैसा बस बनाते जो मैस करते जो डिटेलिंग को आप इसको ब्लैंड कर दो तो आपको करनां क्या पैंसिल करनी है फिर ब्लैंड करना प्रबापाइस तोarin ब्लैंड पैंसिल ँसक्लिण वहाँ करना हूँ अगर आपको ऐसा लगता है कि कहीं पर मिसंग है कि मानलो कि आप यह चीज मालों वाँ पे हलकी डिटेलिंग है तो आप वापी साओ तो लाइट ग्रेट पेंसिल यूज़ कर सकते हो अब देखो मैं यहाँ पे वापीस इलेक्ट्रिक इरेजर का यूज़ कर रहा हूं तो मैं क्या वो प्रोसेस को रिपीट करता रहता हूं जब तक कि मेरे को वो वो एंड रिजल्ट ना मिल जाए अब इलेक्ट्रिक इरेजर से आप हाइलाइट करते हो माइक्र आईलाइट्स अब वापीस मैं डार्क रेट पेंसिल यूज़ कर रहा हूं आप 3 भी यूज़ कर सकते हो 4 भी यूज़ कर सकते हो अकोर्डिंग ली जैसे कि आपको लगता ह आपकी स्किन टेक्ट्चर कैसा है उसके अकोर्डिंग अब वापीस जैसे मैंने पहले दिखाया था आपको वही बेस लेर क्रेट कर रहा हूं अगर आपको माल लो कि ब्रश में आपके ऐसे लगता है कि हाईलाइट जहां पर आपको क्रेट करना है बेस लेर क्रेट करना है तो आपके ब्रश को हलका सा या फिर तो अपने हैंड्स पे या फिर कोई कपडे पे आप रब कर सकते हो और फिर आप ऐसे बेस लेर क्रेट कर सकते हो ताकि आपको एकदम लाइट ग्रेड में ऐसे वो आप बेस लेर क्रेट कर सको आप देखो मैं यहाँ पर ब्रस से ही वही मैंने बताया था चारकॉल पाउडर का यूज कर रहा हूँ जो मैंने जनरल चारकॉल पेंसिल से बनाया है मैं क्या आपको इस जो मैंने रित्तिक रूशन के ड्रोइंग बनाया है इसको मैं क्या है यह फुल टुटोरियल पार्ट्स में बनाना चाहता था था कि आपको क्या है पूरा समझ में इस ही से यह देखो बस आपको अब हेर्स यह हेर बनाने हैं ब्लेंड करते चलो प्रूपर्ली ब्लेंडिंग स्टम से आपको अच्छे से अच्छा लगता है आप ब्रश का भी यूज कर सकते हो यह देखो जहाँ पे हेर्स है हेर्स के लिए तो डार्क चार्कॉल बेंचल 4 भी या 6 भी यूज़ कर सकते हैं आप वह देखो राउंड ब्रॉश से राउंड ब्रॉश से बेस लेयर क्रियेट मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि जो फ्लेट ब्रॉश होती है उससे क्या है बहुत फरक पड़ता है अब वो ही मैं वाइट चारकॉल पैंसिल यूज़ कर रहा हूँ जो पहले मैंने प्रोसेस बताई थी बस वैसे यह बस दो तीन चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है बाकि जो भी portrait होती है वो आप easily बना सकते हो कोई सी portrait अब लेए यह देखो वोई tissue paper से मैं वाप्पिस blend कर रहा हूँ white circle pencil को बस यही होता है realistic drawing और क्या होता है अगर smooth skin है तो smooth skin के लिए जरूर नहीं पढ़ती texture की तो क्या आप direct जैसे pencil यूज़ कर सकते हो और उसको blend कर सकते हो फिर वापिस dark red pencil यूज़ करो फिर blend करो कहीं पर highlights लगती है तो उस पर आप dombo mono zero eraser या फिर needed eraser का भी यूज़ कर सकते हो वो भी काफी effective होता है अब यह देखो मैं यहाँ पर electric eraser से micro highlight जैसे मैंने पहले किती वैसी कर रहा हूं कि वापिस वो pencil repeat कर रहा हूं है एच भी यूज़ कर सकते हो आप अगर यह देखो इसके बाद hp के बाद जैसे 3 भी हो गई 4 भी हो गई अगर वापिस लगता है तो वापिस hp यूज़ कर सकते हो आपके ओपर depend है यह देखो अब इसको मैं blending system से blend कर रहा हूं आप आराम आराम से बस blend करो और बनाते जाओ बस अपने आप जैसे जैसे आपकी बंती जाएगी यह देखो अब यह देखो अब यह देखो mechanical pencil भी आप यूज़ कर सकते हो बहुत जादा माइक्रो आईलाइट से माइक्रो टेक्शर है तो इसकीन में इस फोर भी की mechanical pencil है जितनी लेयर्स होगी उतनी ही depth आएगी अच्छी ड्रोइंग में यह देखो आप देख रहे हो ना भी कैसे हाइलाइट हाइलाइट कितनी यह हैर के पास में हाइलाइट देखो कितनी अच्छी क्रियेट हो रही है यह देखो मैं यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं वापीस pencil वही light grade pencil भी यूज कर लेता हूँ अगर मेरे को ऐसा लगता है तो अब देखो वही process है जहां पर extra highlight है मैं इस electric razor का यूज कर रहा हूँ यह देखो आपको highlight दिख रही होगी कितनी प्रोपरली मैं किया पूरी drawing को जब मैं बनाता हूँ तो मैं किया ओब्जर्व करते चलता हूँ भले मैं आगे भी थोड़ा निकल जाते हूं तो ओब्जर्व करता हूँ ताकि मेरे को अगर ऐसा लगता है कि पहले मैंने कोई मानलो कि कुछ ने कुछ छोटी मोटी कमी छोड़ दी तो मैं क्या वापिस उसको वापिस ड्रो करके उसको सही करता हूँ यह देखो दोस्तो अगर आपको यह एकदम देखो यह एकदम thin hairs है तो क्या thin hairs है तो मैं क्या इसमें वो use कर रहा हूँ क्या होते कि इसको sharp कर रहा हूँ इस pencil को सही से properly जहां पे dark hairs है एकदम dark है वाँ पे आप direct dark red charcoal pencil यूज़ कर सकते हो क्योंकि वाँ पे detailing का काम ही नहीं है यह देखो दोस्तो इस skin के साथ hair को मर्ज़ करना बहुत ज़रूरी है अगर आपने नहीं किया तो वो क्या hair और skin अलग दिखने लग जाएंगे बहुत साथ आर्टिस्ट यह नहीं बताते हैं आपको वो क्या आप direct बना देते हैं और उनके drawing में मेरे को ऐसा लगता है कि hair और skin यह properly blend होने चीए एक दूसरे में ताकि वो अलग नहीं दिखें drawing से drawing में ऐसे अलग नहीं दिखें यह part यह देखो आपको जैसा कि मैं skin में blend कर रहा हूँ है hair को यह देखो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि मैं charcoal powder का यूज करता हूँ वही मैं skin को वापिस base layer create कर रहा हूँ मैं यही brushes यूज करता हूँ एक तो flat और एक यह round blending के लिए shedding के लिए यह देखो टॉमबो mono zero eraser से मैं highlight create कर रहा हूँ जो थोड़ी micron ना हो थोड़ी सी ज्यादा हो उससे यह देखा हूँ बस आपको समस्ते ड्रोइन बनानी है पूरी जहां पर और ज्यादा डार्क ने से मैं और ज्यादा माँ पर इसे टेक्शर प्रिएट कर रहा हूँ यह देखा रहा हुआ है यह देखा हूँ यह यह प्रिख्ट्री रेजर वो जदा यूस्फूल है जा पर टेक्शर अगर आपको इसकीन में नहीं एक टेक्शर वला सकीन होता हो यह देखो आप देख सकते हूं आपको बहुत पेशेंट से बनाना वो ट्रॉइंग को कोई भी पोर्ट्रेट सूस करो बली अगर उसमें स्मूथ स्कीन हो या फिर अगर आपको रियलिस्ट्री बनाना तो आपको बहुत पेशेंट से बनाना आता है माइक्रो डिटेल्स पस क्रिएट करते रहो आप ड्रॉब करते रहो समझते एक तम मिलिगा कि अगर रहो आपको वेलिस्ट्री आपको ढ वेलिदे रहों एा है मिलिगा मिलिगा भी प्रॉब करते रहों इसां करते रहों तो दोस्तों मैंने अब तक मैक्सिमूम चीजे कवर कर दी है आप नेक्स जो भी कोई पोर्टेट बनाते हो आप उसमें ये कोई सी भी चीज अप्लाई कर सकते हो जो मैंने बताई है आपको कर दो मैंने बताई कर देजे आपको झाल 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 झाल